अम्दावादनी ताज होटेल मा वकफ बॉड अंगे बैठक, जॉइंट पार्लामेंटरी कमीटी एन राज्य सरकार वच्चे बैठक, सरकार ना प्रतिवीधी तरीके ग्रुराज्य मंद्री द्वारा रजुवात कराई प्रतियक नागरिकोना हीत मा जे विशयो हता ए मुकवानी जवाबदारी मारी जे हती ए मैं अदा करी जे राज्य सरकार द्वारा आज संपुर्ण बदाज नागरिकोना हीत ना बदाज मुद्दाव आजे रजु करवा मा आविया जे आज गुजरात सरकार के प्रतिनिदी मंदल द्वारा संसत द्वारा बनाई हुई वकफ एमेंड्मेंड एक्ट दो हजार चौबिस की जॉइंट पार्लामेंटरी कमिटी समक्ष राज्य सरकार ने राज्य के सभी नागरिकों के हित में एमेंड्मेंड एक्ट के बढ़लाव के बारे में जो सुचन थे वो आज जे पीसी कमिटी के समक्ष रखे है राज्य के और देश के प्रतियक नागरिकों के हित में ये सुचन आज रखे गए है देखे मैं राज्य सरकार के प्रतिनीदी मंडल को लेके जब जे पीसी में गया मेरी ये जिम्मेदारी है कि राज्य के प्रतियक नागरिकों के हित में विशय रखना और मैंने आज ये विशय जे पीसी कमिटी के समक्ष रखे है ये जे पीसी कमिटी के एक नियम है कि विशयों की चर्चा मीडिया से एवं भार सारवजनिक रूप में नहीं हो सकती के हीत का विशाई हो तो भुपेंदर भाई पटेल की सरकार चाहे वो कोई भी विशाई हो वो निडरता से और निस्पक्स तरीके से रखेगी हर्ष भै एक सबसे बड़ा सवाल यह होता है इसकी मीडिया में चल्चा जीपीसी के नियम के इसाब से नहीं की जा तकी पर सबसे बड़ी बात है जो वकफ प्रॉपर्टीज को लेके जो इश्यू कोट में भी चलते रहते हैं साथ में ही यह सारे मामलों को लेके कहीं न कहीं स और यह प्रयास को मैं एवं राज्य सरकार एवं देश के सभी नागरी कही न कहीं उसको कहीं न कहीं स्वागत कर रहे हैं यह प्रयास का और यह प्रयास अपने आप में सभी के हक में हैं और सभी के इंस्टिशनल राइट्स हैं उसको संभाल के जो किया गया है उसको राज् ये प्रयास है। यूनिफर्मिटी के लिए ये कितना इंपोर्टन है। ये प्रतिकरी आपी हती के जेजे मुद्धा मुक्वामा आव्याच छे। तेहुं चोकस्ती कैश, खुलीने कैश, प्रस्ता करीने कैश, पर कितनीक बाबतों अंगत पन होई छे।